Brought to you by V-Guard, co-powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
शिकायतें जो भी आ रही है वो वर्तमान सांसद रोडमल नागर जी के बारे में ही आ रही हैं, क्योंकि वो 10 साल लापता रहे, जबकि उनको बहुत बड़ी जीत मिली थी सुसनेर से भी और पूरे पार्लियामेंट सीट से, लेकिन उसके बाद 10 साल निष्क्रिय रहे, ना किसी से मिले। अभी हम जहाँ अभी खड़े हैं, बड़ा गांव का बहुत प्राचीन स्थान है, विशेष जहाँ कृपा माई की है, बहुत प्राचीन मंदिर यहाँ पर है। लेकिन ये जो पा-, पार्लियामेंट सीट है उसका दक्षिण हिस्सा पड़ता है ये, वहीं जो पूरा उत्तर क्षेत्र हमारा राघोगढ़ पड़ता है, वहाँ से राघोगढ़ से लेकर सुसनेर तक एक भी ईंट का काम नहीं किया है सांसद जी ने 10 साल में। और ये बात हर व्यक्ति कह रहा है। आज लोकतंत्र में हर एक व्यक्ति चाहता है कि उनका सांसद उनके लिए हाजिर रहे, लगातार 5 साल जनता के बीच रहे, उनके सुख और दुख में शामिल हो, उनके लिए विकास कार्य करें। लेकिन रोडमल नागर जी ने एक भी ऐसा काम नहीं किया है और इसीलिए इस बार जो हम माहौल देख रहे हैं, बड़ी परिवर्तन की लहर है और हमें पूरा विश्वास है कि चाहे बड़ा गांव हो, चाहे सुसनेर विधानसभा हो, और समस्त राजगढ़ लोकसभा से पूरा आशीर्वाद दिग्विजय सिंह जी को मिलेगा, कांग्रेस को मिलेगा।
2014 में 2 लाख जीत का मार्जिन, 2019 में 4 लाख से ज़्यादा जीत का मार्जिन रहा। कितनी बड़ी चुनौती आप देखते हैं?
हर चुनाव में एक नई चुनौती होती है, लेकिन जैसा मैं कह रहा था, जब जनता ने उनको इतना बड़ा आशीर्वाद दिया, 2014 में 2 लाख से वो जीत के आए रोडमल नागर जी, और वहीं उनकी जीत लगभग 4.5 लाख वोटों से हुई 2019 में, लेकिन उसके बाद भी वो गायब रहे, ना किसी से मिले, ना किसी से संपर्क किया। फिर आखिर सांसद किस बात के हैं वो? आखिर जनता आज ये बात कह रही है कि तीसरी बार वो भूल नहीं करेंगे, चाहे 2 बार उनको चुन लिया, लेकिन अब तीसरी बार वैसा नहीं होगा। और आशीर्वाद है ऊपर वाले का, हम, हमें तो विश्वास है कि अच्छा परिणाम आएगा।
सूरत में बिना इलेक्शन के ही वो जीत, सूरत में बिना इलेक्शन के ही, अ, प्रत्याशी चुनाव जीत गए हैं। इंदौर से कल ही खबर आई कि जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे उन्होंने नामांकन वापस ले लिया है, और ये तब हुआ जब परसों तक वो प्रचार कर रहे थे। अचानक से ये खबर आई, उनके घर जब गए तो सारे कांग्रेस के झंडे हट गए थे, जो ताला लगा हुआ था। इस तरह का माहौल
जो भी व्यक्ति चुनाव के मैदान में और चुनाव के मैदान के बीच में से भाग जाता है वो कायर कहलाता है। आखिर कांग्रेस ने उनको मौका दिया, टिकट दिया, सम्मान दिया, वो भी इंदौर जैसे लोकसभा सीट से। लेकिन अगर कोई व्यक्ति इतना बड़ा विश्वासघात करता है तो कहीं ना कहीं उनका चरित्र साफ दिख जाता है। और आ, मैं तो यही कहूँगा कि जो हमारे ये साथी थे अक्षय बम, जिन्होंने ऐसी हरकत की है, जनता इनको माफ़ नहीं करेगी, क्योंकि जनता भी आजकल बहुत समझदार हो गई है और जनता चाहती है कि लोकतंत्र में चुनाव हो, जनता को कम से कम उनका मत और उनका जो भी अधिकार है वो रखने का उनको मौका मिलना चाहिए है। और अगर ऐसे कोई भी व्यक्ति टिकट लाके खुद को बेच देगा तो ये तो हमारे हित में नहीं है, ना देश के हित में है। आखिर जनता ही राजा होती है लोकतंत्र में, और हम चाहते हैं जनता का हर पाँच साल उनका अधिकार उन है कि वो चुने कौन सही है कौन गलत है।
Brought to you by V-Guard, co-powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।